नमस्कार दोस्तों, gk sansar में आप सभी का स्वागत है। बिहार एसआई यानी बिहार दरोगा 2021 का जो पेपर है आपका 26 दिसंबर 2021 को होना है और उसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लेकर आए हैं आपके लिए। और आज से हम एग्जाम तक पर डे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आएंगे जो कि आपको काफ़ी हेल्प करेंगी आपके एग्जाम में। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपको इसी तरह के यूजफुल वीडियो मिल पाएंगे। तो क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन कहता है कि अर्थशास्त्र में उपकरण, मशीन, इमारत जिनका उपयोग कई सालों से उत्पादन में किया जा सकता है उन्हें क्या कहा जाता है? ऑप्शंस आपके हैं कार्यशील पूंजी, अचल पूंजी यानी फिक्स्ड कैपिटल, ह्यूमन कैपिटल यानी मानव पूंजी, या सभी विकल्प सही हैं। तो आप देखिए कि अर्थशास्त्र में उपकरण, मशीन, इमारत जिनका उपयोग कई सालों से उत्पादन में किया जा सकता है उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें कहा जाता है अचल पूंजी यानी फिक्स्ड कैपिटल। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन आपका टू जो है सही रहेगा। अगला प्रश्न कहता है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश को कौन नियुक्त करता है? तो बिल्कुल आसान प्रश्न है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, भारत के प्रधानमंत्री, भारत के राष्ट्रपति या राज्य के राज्यपाल। भारत के जो मुख्य न्यायाधीश हैं या जो होते हैं उनको कौन नियुक्त करता है? तो कर, कि, किसके द्वारा किया जाता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यानी कि भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। ठीक है, अगला प्रश्न करते हैं, निम्नलिखित में से कौन दोनों सदनों का आह्वान करता है? यानी दोनों सदन को बुलाने का जो अधिकार है वो किसके पास है? प्रधानमंत्री, भारत के मुख्य न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश या राष्ट्रपति। तो अगर दोनों सदन को आहूत करना है, बुलाना है, आह्वान करना है, तो ये जो अधिकार है वह किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है, प्रेसिडेंट के पास है। यानी कि लोकसभा और राज्यसभा का जो संयुक्त आह्वान है वो दोनों सदन को जो बुलाता है कौन बुलाता है? राष्ट्रपति। अगला प्रश्न है, सारनाथ स्तंभ के ऊपर रखे हुए शेर जिन्हें हम अपने नोटों पर देखते हैं, जो हमारे पास करेंसी होती है उनमें आपको देखने को मिल जाता है सारनाथ स्तंभ, तो वास्तविकता में किस पदार्थ पर नकाशित है? यानी कि अगर रियलिटी में देखा जाए तो किस पर वह नकाशित है? ग्लास यानी कि कांच, स्टोन यानी पत्थर, लोहा या तांबा। किस पर है? तो हम लोगों को पता है कि सारनाथ में किस पे है? पत्थर पे है ना। तो यहाँ पे स्टोन सही आंसर होगा, option two is the right answer. अगला प्रश्न कहता है कि अपनी माता की ओर से मुगल किसके वंशज थे? अगर माता की ओर से देखा जाए तो मुगल जो थे वो किसके वंशज थे? तैमूर के, चंगेज खान के, शेरशाह सूरी के, या यहाँ पर कोई विकल्प सही नहीं है। तो सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? अगर अपनी माता की ओर से देखा जाए तो मुगल किसके वंश थे? चंगेज खान के, है ना। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका टू करेक्ट रहेगा।
अगला प्रश्न कहता है कि किस तिथि को उत्तरी गोलार्ध में वर्ष का सबसे लंबा दिन तथा सबसे छोटी रात होती है? 21 जून को, 21 मार्च को, 22 दिसंबर को या 23 सितंबर को? तो आप सबको पता है कि उत्तरी गोलार्ध में वर्ष का सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी जो रात होती है वह होता है आपका 21 जून को, है ना, याद रखिएगा। और इसी दिन विश्व योगा दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न कहता है कि भारत की जलवायु को मुख्य तौर पर किस प्रकार का कहा गया है? सूखा, मानसून, शुष्क या फिर आर्द्र। तो हमारे देश की जो जलवायु है वो मुख्य तौर पे किस प्रकार का जलवायु माना जाता है? मानसून, ठीक है, ऑप्शन टू यहाँ पे सही आंसर है। अगला प्रश्न कहता है कि एक नवजात लगभग एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है? 15 से 25 बार, 30 से 60 बार, 60 से 75 बार या 80 से 90 बार। एक नवजात जो शिशु होता है वो लगभग एक मिनट में 30 से 60 बार सांस लेता है। और अगला प्रश्न है, कार्बन की संयोजन शक्ति क्या है? एक, दो, तीन या चार। तो कार्बन की जो वैलेंसी ऑफ कार्बन है वो कितना है? चार है। तो ऑप्शन यहाँ पे फोर आपका सही होगा। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक झील में पानी पर लौह किलो से भरी एक नाव तैर रही है। अगर हम लौह किले जो हैं उसको हटा लेते हैं तो पानी का स्तर क्या होगा? ऊपर उठेगा, गिरेगा, ज्ञात नहीं किया जा सकता है या फिर स्थिर रहता है। तो क्या होगा? वो गिर जाएगा, फॉल कर जाएगा, ठीक है। पानी की स्तर क्या है? गिर जाएगा। निम्न में से कौन सा जीवाश्म ईंधन का एक उदाहरण है? लकड़ी, कोक, प्राकृतिक गैस या निर्मित गैस। अगर हम यहाँ पे जीवाश्म ईंधन की बात करते हैं तो सबसे अच्छा यहाँ पे जो एग्जाम्पल है, जो उदाहरण है, वो क्या है? प्राकृतिक गैस, नेचुरल गैस, ठीक है। अगला प्रश्न कहता है कार्बन यौगिक का रसायन शास्त्र किस नाम से जाना जाता है? Chemistry of carbon compound is known as. तो क्या कहलाता है? जीव रसायन, भौतिक रसायन, अकार्बनिक रसायन शास्त्र या कार्बनिक रसायन शास्त्र। तो ये कहलाता है आपका कार्बनिक यानी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है। अगला प्रश्न है, बड़े मांसाहारी को भी कहा जाता है प्राथमिक उपभोक्ता, माध्यमिक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता या इनमें से कोई नहीं। तो बड़े मांसाहारी जो होते हैं उनको तृतीयक उपभोक्ता भी कहा जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका थर्ड सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। निम्नलिखित में से कौन जननी सुरक्षा योजना से संबंध नहीं रखता या संबंध में सत्य नहीं है? तो पहला ऑप्शन कहता है कि इसका उद्देश्य मातृ एवं शिशु मृत्यु दर को कम करना है।
दूसरा ऑप्शन कहता है राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के तहत एक हस्तक्षेप है। और तीसरा ऑप्शन कहता है कि यह अप्रैल 2005 में शुरू किया गया था। और चौथा ऑप्शन कहता है कि यह एक केंद्र प्रायोजित योजना नहीं है। तो क्या पूछा गया है, कौन जननी सुरक्षा योजना के संबंध में सत्य नहीं है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन फोर, यह एक केंद्र प्रायोजित योजना नहीं है, ये आपका सत्य नहीं है, बाकी सभी चीजें सही। देखिए अगला प्रश्न कहता है जे केपलर खालिस्तान के नियमों की खोज के लिए प्रसिद्ध है, गैस, विद्युत, ग्रह गति या चुंबकत्व। तो केपलर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ग्रह गति के लिए। तो ऑप्शन यहाँ पे थर्ड आपका सही रहेगा। अगला प्रश्न है कि विजेंद्र सिंह किस खेल से संबंधित है? कुश्ती, मुक्केबाजी, क्रिकेट या फिर शतरंज, चेस। तो विजेंद्र सिंह किस खेल से संबंधित है भाई? तो यह है बॉक्सिंग से। ठीक है, ऑप्शन टू यहाँ पे सही होगा। अगला प्रश्न कहता है कि रामचरितमानस के लिए तुलसीदास द्वारा किस भाषा का उपयोग किया गया था? संस्कृत, पाली, प्राकृत या अवधी। तो इसका सही आंसर यहाँ पे जो रहेगा वो क्या रहेगा आपका? Awadhi. Awadhi is the right answer. अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किस हॉलीवुड अभिनेता या अभिनेत्री ने सबसे पहले जेंडरलेस पुरस्कार प्राप्त किया है? Hugh Jackman, Emma Watson, Tom Cruise और ब्रैड पिट। वो कौन से हॉलीवुड अभिनेता या अभिनेत्री हैं जिन्होंने सबसे पहला जेंडरलेस पुरस्कार प्राप्त किया है? तो सही आंसर होगा एमा वाटसन। ऑप्शन टू यहां पर सही जवाब रहेगा। अगला प्रश्न कहता है freedom in exile, freedom in exile नामक जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? अयूब खान, राजेश पायलट, दलाई लामा और एस एस गिल। तो ये जो फ्रीडम ऑफ एग्जाइल जो है पुस्तक है फ्रीडम इन एग्जाइल, इसके जो लेखक हैं वो हैं Dalai Lama. Option third is the right answer. Next question कहता है चागोस आर्किपेलागो विवाद किन दो देशों के बीच तनाव का कारण है? ऑप्शंस आपके कहते हैं यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका, मॉरिशस और संयुक्त राज्य अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम और मॉरिशस, या फिर कोई भी विकल्प यहाँ पर सही नहीं है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन थर्ड, यूनाइटेड किंगडम और मॉरिशस के बीच यह विवाद है। ठीक है, अगला प्रश्न है भारत से थाईलैंड हाईवे किस देश से होकर गुजरता है? भारत से थाईलैंड हाईवे जो है किस देश से होकर गुजरता है? नेपाल, म्यांमार, चीन या फिर पाकिस्तान। तो यहाँ करेक्ट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा? म्यांमार। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आप सबको वीडियो पसंद आई होगी और आपके पेपर में इस तरह के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और pdf के लिए Telegram चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक हमने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलेंगे आप सबके साथ नेक्स्ट वीडियो में।